Hey my dear kids, welcome back to your favorite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन ताकि आप अपने लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सकें। सो, आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ herbarium के बारे में। एक बार जब मैं ट्वेल्थ क्लास में थी तो <clears throat> मेरे टीचर ने मुझे कुछ अजीब और गरीब नाम दिए, ठीक है। ट्वेल्थ में या इलेवेंथ में, इलेवेंथ में ही थी शायद, ठीक है। तो मुझे मेरे टीचर ने करीब बीस अजीबो गरीब हमको नाम लिखवा दिए गए। दस दिन तक हमने पूरे, कोई छुट्टियां थी हमारी, तो दस दिन तक पूरी खाक छानने के बाद वो दस जो नाम थे उनकी पत्तियां हमें खोजनी थी, ठीक है। पूरी खाक छानने के बाद, दोपहर भर ढूंढने के बाद, लोगों को फोन लगाने के बाद हमें वो बीस नामों की पत्तियां मिल गई। उन बीस पत्तियों को हम घर में लेकर आए, उन्हें सुखा दिया, किसी को बेड के नीचे डाल दिया, सन ड्राई कर रहे हैं, किसी को कैसे भी सुखा कर हमने उसे एक फाइल में चिपका दिया, ठीक है। चिपकाने के बाद सबसे नीचे उसका पूरा उसका नाम क्या है, बॉटनिकल नेम क्या है, कौन सा क्लास, ऑर्डर, फैमिली, जीनस क्या है, ये सारी चीजें लिख दी। उसके बाद उसमें ताम झाम लगाकर अपने टीचर को प्रेजेंट किया। टीचर ने बोला वाह क्या बात है, और उस फाइल को जो मैंने इतनी जद्दोजहद से बनाई उसे आप कहते हैं हर्बेरिया, या इसको आप herbarium कहते हैं, और herbarium is a file. इस फाइल को स्पेसिमेन के तौर पर मेरे स्कूल में रखा गया ताकि फ्यूचर में आने वाले बच्चों को कोई पत्ती दिखानी है तो फाइल को खोला जाएगा और पूरी डिटेल दिखा दी जाएगी, समझे। अब आ जाओ, These sheets carry a label on the right hand side, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि जो शीट होती है, जो जिस फाइल में आप बना रहे हैं उसके राइट हैंड डायरेक्शन पे, ठीक है, आपको मतलब बेसिकली राइट हैंड डायरेक्शन ये है यहाँ पर, तो राइट हैंड साइड पे पूरा डिटेल लिखना पड़ता है। उस डिटेल में होता क्या क्या है, डेट, जिस दिन आपने पत्ती कलेक्ट की थी, प्लेस, आपने कलेक्ट कहाँ की थी। बहुत सारी तो ऐसी भी पत्तियां थी जैसे आर्जीमोन जो कि मैंने नाली के किनारे से कलेक्ट की थी। अब क्या करूं, अब दिया है ना स्कूल में, अब क्या करूं, मैं बड़ी परेशान थी। उसके बाद उस जो भी पत्ती आपने कलेक्ट की थी उसका इंग्लिश नाम आपको लिखना पड़ेगा, लोकल नेम उसका लिखना पड़ेगा कि पहले क्या था ना, इतना इंटरनेट जो आप दनादन चलाते हैं ना उंगलियां उतनी नहीं चलती थी, तो अपनी मम्मी से पूछना पड़ता था इसका लोकल नाम क्या है बता दो जरा, तो इसका लोकल नेम, वर्नाकुलर नेम लिखना पड़ेगा आपको। उसके बाद उसके नीचे उसका बॉटनिकल नेम आएगा, उसके बाद उस स्पेसिमेन की क्या फैमिली है, और उसके बाद कलेक्टर कौन है, ये तो आपकी मैडम ही है, तो मैंने फिर अपना नाम लिख दिया। तो ये है herbarium की शीट कि किस तरीके से आपको herbarium बनाना है, ठीक है। आई बात समझ में? अच्छा, डेफिनेशन मैंने छोड़ दी थी, I am so sorry. हाँ चलो आ जाओ, डेफिनेशन देख लो, herbarium होता क्या क्या है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। I am sorry <laughs> मैंने डायरेक्ट वो बताया, पर कोई बात नहीं, कहानी वही सुना रही थी तो वो बिल्कुल फिट बैठ गया।
Herbarium. Herbarium is the stored house of the collected plant specimen that are dried, dried है ये, ठीक है, dried, pressed and preserve on the sheet. तो हम लोग क्या करते थे कि पहले उसको पूरे दिन सन ड्राई करते थे, उसके बाद उसको अपने बेड के नीचे रख देते थे और सो जाते, दो तीन दिन तक पड़ी रहती थी। तो सबसे पहले हम लोग, it is the collection of the plants जिसको आपने क्या किया है, पहले सुखाया है, फिर दबाया है और फिर प्रिजर्व किया है अपनी फाइल्स में, ठीक है। Further, these sheets are arranged in the sequence of a universally accepted system of the classification. आप हमेशा इन शीट्स को ऐसे अरेंज करना है जैसे आप क्लासिफिकेशन में लिखते हैं ना kingdom, phylum, class, order, family, genus, species, वो इसमें भी आपको उसी रेंज में लगाना है। जनरली हम ये कहते हैं कि आ, मतलब बढ़ते से घटते की ओर लगाना है, मतलब जो सबसे ज्यादा सबसे पहले जो फाइलम पढ़ा जाता है उसका, फिर लास्ट में सबसे आखिरी में पढ़ा जाता है। These herbarium sheets are carefully preserved for the future use. तो देखो ये एक आदमी है जो कि देखो राइट हैंड डायरेक्शन पे पूरा कहानी लिखी हुई है, ये प्लांट एक प्रिजर्व है और वो उसे देख रहा है, फ्यूचर यूज के लिए यूज करा जाता है। ये मैंने आपको बताया कि राइट हैंड साइड पे क्या क्या लिखना है। नाउ लिस्ट देखते हैं कि कौन कौन से हर्बेरिया हैं इस दुनिया में। Royal botanical garden New England, ठीक है, ठीक है, क्यू इंग्लैंड, सॉरी, ये एक इंग्लैंड का गार्डन है। ये सब ऐसा मत समझो कि ये गार्डन है, इनके पास प्रॉपरली रूम्स होते हैं जिसमें हर्बेरिया को कलेक्ट किया जाता है। और बॉटनिकल गार्डन में हर्बेरिया बनाना बहुत जरूरी है क्योंकि बॉटनिकल गार्डन में there are so many, there are n number of species जो कि इंडेंजर्ड हो सकती। मेरी बात समझे आप कि बॉटनिकल गार्डन में there are so many species जो इंडेंजर्ड होने वाली है, तो उनको herbarium में ना चिपका चिपका के रख लिया जाता है, ठीक है। उनमें से एक है royal botanical garden Kew England, central national herbarium Calcutta. आप देख रहे हैं कि यहाँ कितना बड़ा herbarium बनाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट is herbarium technique के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं कि कैसे करना है। सबसे पहले कलेक्शन करिए, फिर उसको सन ड्राई करिए, सुखाइए, फिर पॉइजनिंग करिए, पॉइजनिंग का मतलब अभी सबका मतलब समझा रही हूँ, फिर माउंटिंग करिए, स्टिचिंग करिए, लेबलिंग करिए, डिपोजिशन करिए। अब ये मैडम ये बीच बीच में आपने क्या क्या बोल दिया, हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा। कोई टेंशन नहीं, सारी टेंशन मुझे दे दो और बोर्ड पे आओ। देखो क्या बोल रहा है। कलेक्शन, कलेक्शन करने के लिए क्या करना पड़ेगा herbarium के लिए? Collection of the plant material is done by the aesthetic sense and scientific mind, ठीक है। अच्छा, ये हमेशा याद रखिए कि जब आप कलेक्शन करने जा रहे हैं तो आप ये समझना, ये नहीं कि कलेक्शन करने गए तो पूरा पेड़ उखाड़ के ले आए और अपनी फाइल में चिपकाएंगे। अरे ये ऐसा हो सकता है क्या? तो आप अपने दिमाग से सोचो कि उसका कितना प्लांट पार्ट, पार्ट अपन लोग उखाड़ ले कि पूरी इंफॉर्मेशन भी मिल जाए और फाइल में लोड भी ना बढ़े। पता चला बोले आज herbarium बनाना तो आम का पेड़ उखाड़े ला रहे हैं, बोले फाइल में चिपकाएंगे। अरे ऐसा नहीं होता है, दिमाग यूज करिए कि कैसे कितना पेड़ उखाड़े। तो आप देखिए कितना बेहतरीन herbarium फाइल बनाया हुआ है, ठीक है। राइट हैंड डायरेक्शन में पूरा नाम लिखा हुआ है। पूरी पत्ती को इस तरीके से तोड़ा गया है कि इसका हर कुछ, हर अरेंजमेंट हमको डिटेल में मिल सके।
The material should be in the perfect and complete for the determination. वही वही बोल रही थी मैं आपको कि ऐसा नहीं है कि पूरा ट्री जड़ से उखाड़ लाए, आप प्लांट को ऐसा उखाड़िए, देखिए कितना बेहतरीन तरीके से चिपकाया गया है कि हमें लीफ का अरेंजमेंट पता चल रहा है, कैसे अरेंज हुई है, उसका स्टेम पता चल रहा है, सब कलर पता चल रहा है। तो ऐसे उखाड़िए कि हमको डिटरमाइन हो सके, हमको क्या हो सके, डिटरमाइन हो सके, उसमें उसकी फुल्ली ग्रोन लीव्स दिख सके और कंप्लीट इन्फ्लोरेसेंस दिख सके कि क्या अरेंजमेंट है आपकी पत्तियों का, क्या अरेंजमेंट है आपके फूल का। अब पूरा पेड़ अगर इस कॉपी में घुसेड़ना चाह रहे हो तो ऐसा कभी नहीं होगा। इतना पार्ट आप निकाल के इस पे चिपकाइए कि आपको उसकी पूरी डिटेल समझ में आ जाए। नाउ नेक्स्ट थिंग, herbarium की नेक्स्ट चीज देखिए, woody elements are well represented by the flowering twig with 30 and 40 centimeter length, while the herbaceous plants are collected along with the underground part. ठीक है, तो अगर कोई बड़ा ट्री है, जैसे आम का पेड़ है, तो हम क्या करेंगे कि उसका ट्विग निकाल लेंगे। ट्विग मतलब छोटी छोटी ऐसे, ट्विग इज दिस, ठीक है। तो मान लीजिए प्लांट है, डगाल में छोटी छोटी लीफलेट लगे हुए हैं ना, तो ट्विग निकाल लेंगे। ट्विग का साइज होना चाहिए 30 टू 40 सेंटीमीटर। तो अगली बार जब आम का पेड़ उखाड़ने जाओ तो ये चीज याद रखना कि आम का पेड़ नहीं उखाड़ना है, उसकी छोटी छोटी जो है ट्विग्स उखाड़ लो, ठीक है, और 30 टू 40 सेंटीमीटर की होगी। और अगर हम किसी हर्बेशियस प्लांट के बारे में बात कर रहे हैं, जैसे तुलसी बात कर रहे हैं, वीट बात कर रहे हैं, तो इनके छोटे प्लांट भी अवेलेबल होते हैं, इनको जड़ से उखाड़ कर आप चिपका सकते हैं, जिससे हमें जड़ की भी जानकारी मिल जाएगी, रूट, ठीक है। Disease plant infected twig should be avoided. अब ऐसा नहीं है कि भैया आम का ट्विग निकालने गए तो सड़ा हुआ आम का पत्ती ले आए, कॉपी में चिपका दिया, सारी कॉपी ही सड़ती फिर रही, गंधाती फिर रही, बदबू आती फिर रही। तो इस चीज को ध्यान रखिए। The collections are kept inside the metallic vasculum और polythene bags to preserve the moisture. कोई डिब्बा ले जाइए, मेटल, मेटल का डिब्बा ले जाइए, स्टील का डिब्बा ले जाइए या पॉलीथीन में ले आइए, ठीक है। हम तो पॉलीथीन में इकट्ठा करते थे। ड्राइंग, ठीक है। उसके बाद जो प्लांट आपने उखाड़ के पन्नी में भरा हुआ है, पॉलीथीन में भरा हुआ है, ठीक है, उसके बाद उसे ऑर्डिनरी, अ, न्यूज़पेपर में थोड़ा सा दबा लीजिए ताकि पूरा मॉइस्चर खींच ले वो। जैसे कि ये ले आए हैं तो इन्हें न्यूज़पेपर में अच्छे से प्रेस किया, अच्छे से प्रेस किया है, ठीक है, ताकि अच्छा सा पूरा उसका मॉइस्चर निकल जाए, ठीक है। अब ऐसे आप इसको अरेंज करिए कि ऐसा ना हो कि पत्ती एक के ऊपर हो जाए, पूरा फैला दीजिए और फिर दबाइए, ठीक है। तो ओवरलैपिंग आपको अवॉइड करनी है और एकदम दबाइए ताकि पूरा मॉइस्चर निकल जाए। नाउ जो पेपर होगा वो मॉइस्चर खींच लेगा, ठीक है, और the moisture folders are change frequently to avoid the blackening and decaying the better. अब आपने इस पेपर में मॉइस्चर आ गया है तो पेपर चेंज कर दीजिए, नहीं तो ये सड़ा भी सकता है, तो पेपर चेंज करते रहिए, ठीक है। नाउ पॉइजनिंग, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट चीज है। The specimen are poison to keep away the microbes, ठीक है। अगर <clears throat> देखिए, हमेशा आपने कभी भी herbarium, स्कूल की हर्बेरिया फाइल देखी होगी ना, तो उसमें सफेद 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 फंगस लगे होते हैं। तो जब आपने हर्बेरिया बना लिया है, ठीक है, तो उसको एक प्रॉपरली स्प्रे छिड़किए ताकि उसमें जो पत्ती है ना, कितना भी सुखाएँगे ना उसमें इन्फेक्शन आ ही जाता है, अच्छे से ड्राई नहीं हुई हो, तो उसमें एक स्प्रे करिए ताकि कोई भी माइक्रोब्स इन्फेक्शन उसमें ना आ सके। When the specimens are partially dehydrated, ठीक है, जब वो मतलब, पार्शियली मतलब ना तो पूरा गीला है ना तो पूरा सूखा है, they are poisoned by the using chemical like 0.1% corrosive sublime, ठीक है, it is H G C L two. तो जब ये पार्शियल सूखे हुए रहते पत्ती पौधे, तो ऐसे बिछाइए, ठीक है, उनके ऊपर छिड़क दीजिए और फिर ड्राई होने के लिए छोड़ दीजिए, तो सड़ेगा नहीं। Following the chemical treatment the specimen are again dried. तो क्या करना है भाई साहब, लाना है, पेपर बिछाना है, उसके ऊपर रख देना है, बिस्तर के नीचे रख दो, प्रेस करो, ड्राई हो जाएगा, पेपर चेंज करो, ठीक है, नहीं तो सड़ जाएगा। कुछ समय के बाद जब वो आधा सूख गया है तो उसके ऊपर एच जी सी एल टू का छिड़काव करो ताकि कोई इन्फेक्शन या सड़ ना जाए वो। देखो जैसे ये लड़की जो है हर्बेरिया पे छिड़क रही है। Now next thing, mounting, stitching and labelling. Dried specimen are glued and stitched on the herbarium sheet made up of thick card sheet cut to the required size, ठीक है। अब आपने क्या करना है कि अगर आपको किसी को सिलना है, जैसे ये है, ये बड़ा ट्री है, तो अगर मतलब बड़ा ट्विग है, तो अगर इसको आप चिपकाएँगे ना तो ये गिर जाएगा, तो इसको आप क्या कर लीजिए, स्टिच कर लीजिए छोटे छोटे। और ऐसा नहीं है सड़ू मड़ू पेपर नहीं लेना है, पेपर जो है हर्बेरिया शीट का जो पेपर होना चाहिए, देखो हमेशा ये जो है तो आप क्या देख रहे हैं कि राइट हैंड डायरेक्शन पे ही पूरी लेबलिंग है, राइट हैंड डायरेक्शन पे ही, ठीक है। तो राइट हैंड डायरेक्शन पे आपको दिख रही है, तो ऐसा नहीं कि सड़ू मड़ू पेपर पे लगाना, अच्छा मोटा शीट लीजिए ताकि सिलें तो पेपर फटे ना, और अगर चिपकाना है तो चिपका दीजिए और राइट हैंड साइड पे लेबल कर दीजिए, ठीक है। The international size of herbarium sheet is 41 into 29 centimetre square, इतनी लेंथ की होनी चाहिए और डिजाइंड वैसी रहती है, ओके। तो माउंटिंग मतलब चिपकाना, स्टेजिंग मतलब सिलना और लेबलिंग मतलब राइट साइड में लिख देना, ठीक है। Now what is herbarium is the field data is entered on the label right hand side, मैंने आपको बताया, देखो कितने जद्दोजहद से इसको लगा रही है, ठीक है। Now lower corner right hand side पर पूरी डिटेल लिखिए। Size of the label should be, label का जो ब्लॉक होना चाहिए वो seven, seven into twelve centimetre का होना चाहिए। The small paper envelope called fragment packets are often attached to the herbarium sheet to the whole, uh, sheet to the whole sheet, extra flowers, loose part, parts, ठीक है। तो यहाँ पर आप छोटे-छोटे पैकेट्स जो है लगा सकते हैं जिसमें उसका जो भी फ्लावर वगैरह है वो भी आप चिपका सकते हैं, this is called as loose sheets, ठीक है। Now deposition के बारे में बात कर रहे हैं, what is deposition in the herbarium? Arrangement of the genus, ठीक है, folder, genus folder according to the accepted classification is called as deposition, ठीक है।
आप जो भी प्लांट लगा रहे हैं वो जीनस के अकॉर्डिंग लगाइए, ठीक है। अगर आप बैंगन की पत्तियां लगा रहे हैं तो उसी के साथ आलू की लगाइए, काली मिर्च की लगाइए, बीच में जो है तो लौकी की मत लगा दीजिए। तो एक जीनस के एक ग्रुप में, मतलब एक प्रॉपरली अरेंज मैनर में लगाइए कि भाई सोलेनेसी फैमिली के ये हैं, दूसरी फैमिली के ये हैं, ठीक है। In India herbaria are arrange according to the Batham, Bentham and Hooker system of classification. पढ़ाऊंगी मैं इसको, ठीक है। सबसे बहुत अच्छा क्लासिफिकेशन है, बेंथम एंड हुकर क्लासिफिकेशन के आधार पे किया जाता है। The specimen so preserved spread with the repellent और disinfectant such as DDT powder, copper sulphate solution at the interval of 4 to 6 month, ठीक है। हर 4 से 6 महीने पर छिड़काव करिए किसका, पॉइजन्स का, ओके, ताकि इससे कोई भी इंफेक्शन या इंसेक्ट इसे खाने के लिए ना आ जाए, ठीक है। फंक्शन ऑफ हर्बेरिया, देखिए क्या है फंक्शन ऑफ हर्बेरिया, आ जाइए आ जाइए आ जाइए, ये है function of herbaria, let's talk about it. क्या फंक्शन है इसका? The two primary function of herbaria is the accurate identification and the alpha taxonomic research, ठीक है। मतलब अगर मैं किसी हर्बेरिया को देखूं, ठीक है, अगर मैं बच्चा लोग किसी भी हर्बेरिया को देखूं तो मुझे उससे क्या जानकारी मिलती है? अरे बताओ यार, मुझे उससे ये जानकारी मिलती है जब मैं हर्बेरिया को देखती हूँ तो वो दिख कैसा रहा है, तो मैं उससे क्या निकाल सकती हूँ, मॉर्फोलॉजिकल आइडेंटिफिकेशन कर सकती हूँ। मैं उसमें क्या कर सकती हूँ, मॉर्फोलॉजिकल आइडेंटिफिकेशन कर सकती हूँ। साथ में उसके डिटेल्स के साथ मैं एक्यूरेट आइडेंटिफिकेशन कर सकती हूँ, क्योंकि उसके राइट साइड में पूरी उसकी डिटेल भी लिखी हुई है और उसका एक एक पार्ट चिपका हुआ है, तो मैं उसकी लीफ, फ्लावर, सब कुछ, ट्विग, लीफलेट जान सकती हूँ, ठीक है। The secondary function is include the closer interaction between the student of the general systematic and the herbarium, ठीक है। इसका मतलब यह है कि अगर हम herbarium पढ़ रहे हैं या हर्बेरिया फाइल देख रहे हैं तो स्टूडेंट और एनवायरनमेंट, स्टूडेंट नॉलेज, स्टूडेंट और क्लासिफिकेशन के बीच में इंटरेक्शन होता है ताकि लोगों को नए से नया नॉलेज मिल सके। दूसरा फंक्शन क्या है, to preserve the plant wealth including type of material and palaeobotanical collections, ठीक है। हमें हर्बेरिया का फंक्शन मेन क्या है, इसमें हम प्लांट को प्रिजर्व करते हैं, उनके मटेरियल को प्रिजर्व करते हैं, और इस प्रिजर्वेशन में हमको क्या करना पड़ता है, हम सारे प्लांट को प्रिजर्व कर लिए और उनको प्रिजर्व करना बहुत ज्यादा जरूरी है, जो कि हो सकता है कि आगे आने वाले समय पे इंडेंजर्ड हो जाए, खत्म हो जाए, तो प्रिजर्व कर लेंगे तो पेलियोबॉटनिकल एविडेंसेस हमें मिलेंगे, ठीक है। जैसे पेलियोजोलॉजी के अंदर हम एनिमल को ढूंढते हैं, वैसे बॉटनी के अंदर हम प्लांट्स को ढूंढते हैं। तो अगर हम इन सब चीजों को प्रिजर्व कर लेंगे बेटा तो हमें क्या मिल जाएगा, पूरा कलेक्शन मिल जाएगा। अगर एक्सटेंट भी हो गए तो कोई टेंशन नहीं, आज से 100 साल बाद जब वो हर्बेरिया हम देखेंगे तो हमारे बच्चे, हम लोग ये जान पाएंगे, ठीक है, अगर जीवित रही मैं तो, तो हम ये जान पाएंगे कि बेसिकली पहले जो प्लांट मिलते थे वो आज के प्लांट से रिलेटेड जो है सिमिलर है या नहीं। To carry out the exchange and loan of the preserved plant material for the research and exhibition. जो भी चीज आपने प्रिजर्व की है उसे बांटिए, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। इन हर्बेरिया को हमने बनाया क्यों? ताकि फ्यूचर यूज के लिए हम उसे प्रिजर्व कर सके और रिसर्च पर्पज में, पर्पज में यूज ले सके। ठीक है, हर्बेरिया का क्लासिफिकेशन देखिए, मेजर हर्बेरिया और माइनर हर्बेरिया। ठीक है, मेजर हर्बेरिया और minor herbaria, there are two types of herbaria in the world. Major और national herbaria which cover the flora of all the world and serve the purpose of research as well as identification. ठीक है, इन हर्बेरियाज में, ठीक है, सारे सारे दुनिया में जितने हैं ऑलमोस्ट सारे प्लांट फ्लोराज आते हैं। ठीक है, इनके अंदर सारे फ्लोराज को प्रिजर्व किया जाता है। इन जिनको पूरा, भाई साहब आप कितना बड़ा होगा आप ये सोचो, ठीक है, तो इसमें आप पूरी दुनिया के जितने भी प्लांट है सबको इकट्ठा कर लेते हो, कितना बड़ा हर्बेरिया है आप सोचना आप जरा से। इन प्रिजर्वेशन से आपको क्या क्या नॉलेज मिलती है? रिसर्च में नॉलेज मिलती है और हम आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि दुनिया में कितने टाइप के फ्लोरा है। नाउ माइनर हर्बेरिया, माइनर हर्बेरिया जैसे हम लोग स्कूल में जो डिजाइन करते हैं ना वो माइनर हर्बेरिया होता है। ठीक है, इससे हम लोग लोकल में कौन से प्लांट हैं, मध्य प्रदेश में कितने प्लांट हैं, ठीक है, इन सब चीजों के बारे में हमको जानकारी मिलती है। ठीक है, माइनर हर्बेरिया एक छोटा हर्बेरिया है जिससे रीजनल, आपके रीजन में कैसे, आपकी गवर्नमेंट में कितने प्लांट हैं उनके बारे में जानकारी मिलती है और लोकली आपके पास कितने जो है प्लांट है उनके बारे में जानकारी मिलती है। ठीक है, जनरली ये छोटे बच्चे करते हैं, कॉलेज वगैरह में करते हैं, ट्वेल्थ इलेवेंथ क्लास में करते हैं, तो छोटी छोटे स्टडीज के लिए यूज किया जाता है। नाउ नेक्स्ट इज, लास्ट पे आते हैं, a list of, these are the list of important herbaria जिसके अंदर इतने सारे जो है तो आ, मतलब आप माने कि स्पीशीज रहती हैं। देखिए क्या है, list of important herbarias of the world is given below along with their standard abbreviation, approximate number of species they hold. ठीक है, ये इतने सारे हर्बेरिया हैं और इनके पास इतनी सारी स्पीशीज प्रिजर्व्ड हैं। ठीक है, Royal Botanical Garden Kew is almost, इनके पास कितनी, ठीक 60 लैक्स, ओके मैं गिन रही थी। British Museum of National History, इनके पास भी ऑलमोस्ट उतने ही हैं। ठीक है, रॉयल बॉटनिकल गार्डन एडिनबर्ग, इनके पास करीब ठीक, 15 lakhs. Central national herbarium Calcutta, इनके पास almost 20 lakhs. Herbarium of the forest research institute Dehradun, इनके पास 3 लैक्स, ठीक। Herbarium of the national botanical research institute almost 80,000, ठीक है। ये यहाँ अगर मैं बात करूं, ये वाला NBRI national botanical research institute, इस इंस्टीट्यूट में मैं जा चुकी हूँ, यहाँ काम कर चुकी हूँ। यहाँ पर ऑलमोस्ट 80,000 स्पीशीज जो है वो प्रिजर्व्ड है। So what we have learned in this lecture, we have learned about the herbarium, ठीक है। मैंने आपको आज इस लेक्चर में सिखाया कि क्या होता है herbarium. पहले मैं एक एक करके बताऊं। मैंने आपको बताया क्या होता है herbarium, फिर मैंने आपको बताया बनाना कैसे है, फिर मैंने आपको बताया कुछ इंपॉर्टेंट लिस्ट ऑफ herbarium, क्या स्टेप्स हैं अगर आप herbarium बना रहे हैं, एक एक स्टेप की आपको मैंने डिटेल बताई, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको फंक्शन बताया herbarium के, उसके बाद मैंने क्लासिफिकेशन बताया herbarium का, उसके बाद मैंने आपको लिस्ट बताई herbarium की किसके पास कितनी स्पीशीज प्रिजर्व्ड होती हैं। और कुछ बताना भाई साहब बाकी नहीं है। So this is all about the herbarium. पूरा बता दिया, पूरा पूरा सर के ना, पैर के नाखून से सर के बाल तक सब बता दिया। So that's it, see you in the next class. Next class में और दूसरे टेक्सोनॉमिकल एड्स के बारे में बताऊंगा। और मैं एड्स, एड्स आता है तो एड्स के बारे में बताऊंगी। See you in the next class. घर पे रहिए, सेफ रहिए, मजे करिए। Thank you so much.